So why execute and excel? Number one for wealth and number two for freedom. मेरा मानना है कि ये दोनों सबसे बड़े संसाधन है। What if you don't execute? अगर हमने एग्जीक्यूट नहीं किया तो क्या होगा? जैसे मैंने बोला था, जिस अंग को यूज मत, वो कोई भी अंग हो शरीर का, उसको यूज मत करो, ईश्वर उसको वापस ले लेता है। और 80% लोग इसी चक्कर में यहां पर रह जाते हैं। ये मैं आपको 5 डे कोर्स के दौरान ये मैं आपको दिखाता हूं। 80% लोग यहीं पे रह जाते हैं। 80% they just start, they don't use the resources, they don't use the resources, and that is why what happens is, resources का यूज नहीं करने के कारण पैसा ज्यों का त्यों वहीं पे रह जाता है। ये नीला जो है 16% लोग ये थोड़ा बहुत काम करते हैं तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। 4% लोग होते हैं जो फुल टू आगे बढ़ करके आश्चर्यजनक सफलताएं जो है वो हासिल करते हैं, राष्ट्रीय स्तर की, अंतरराष्ट्रीय स्तर। 80% लोग एवरेज रह जाते हैं। क्यों? क्यों? संपत्ति मिलने के बाद भी गरीब रह जाते हैं। क्यों? इतना नॉलेज, इतना बौद्धिक संपत्ति और इतनी भावनात्मक संपत्ति यहाँ पे Life Champions Ecosystem से मिलने के बाद भी एवरेज रह, रह जाने के चांसेस रहते हैं। क्यों? क्योंकि उसका इस्तेमाल नहीं किया। और क्यों इस्तेमाल नहीं किया? इस्तेमाल क्यों नहीं किया? इसका जो, इस कंसेप्ट का जो नाम है, इसका नाम है द कर्स ऑफ एवरेज। लिख लीजिए, एवरेज यानी औसतपना, साधारणपना, है ना, का कर्स। कर्स को हम क्या बोलेंगे इसमें? श्राप, श्राप, साधारण होने का श्राप, the curse of the average. क्यों एग्जीक्यूट नहीं करते हैं? क्यों execute? And I have very strong feelings about this. क्यों एग्जीक्यूट नहीं करते? क्योंकि जिंदगी तो चल रही है ना। That is the main problem. Good is the opposite of great. याद रखिए, bad is not the opposite of great, good is the opposite of great. आपको ग्रेटनेस से क्या रोकता है? बैड जो है वो नहीं रोकता। बैड तो आपको किसी तरीके से प्रेरित करने का, उसमें निकालने में। द इशू इज, यस, खरे सर ने कहा कि health, knowledge, will power, confidence, discipline is wealth. Absolutely. और डिसिप्लिन के टॉपिक पे मैं आ रहा हूं। Absolutely, wise man think alike, right Khare ji. So मैं उसी टॉपिक पर मैं आ रहा हूं। तो मैं अभी क्या बोला था, क्यों क्यों हम ये नहीं करते? बिकॉज बिकॉज साधारण जिंदगी में हमारा कंफर्ट जोन हमको मिल चुका है। That is the issue. साधारण इज गुड, गुड इनफ. आज जिंदगी बुरी नहीं थी, बुरी नहीं थी। अगर एकदम भिखारी रहते तो वो उसका वो कंफर्ट जोन बन जाता है। चल ठीक है ना, खाने को तो मिल जाता है ना, मर गए मर गए किसी दिन।
Good is the opposite of great. आपको ग्रेटनेस से क्या रोकता है? जो गुड इनफ है ना, वो आपको ग्रेटनेस से रोकता है, बिकॉज आप कंफर्ट जोन में है, आपको वहां पे आपकी लाइफ सेट हो गई है और इसीलिए आप रिलक्टेंट रहते हैं कुछ नया अपनी जिंदगी में लाने के लिए, और इसीलिए कई ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ज्वाइन करने के बाद भी आपका जीवन में उत्थान नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि इतने संसाधन जो मिले आपने वेस्ट कर दिए, because you are good enough. Good is the opposite of great, not bad. कई बार बैड परिस्थिति से उठा हुआ आदमी ऊपर तक जाता है, चाय वाला प्रधानमंत्री बन जाता है, एक स्ट्रीट लाइट के नीचे पढ़ने वाला अब्दुल कलाम प्रेसिडेंट बन जाता है। Had they been good enough, had they been good enough. जैसे हम लोग हैं सब मध्यम वर्गीय, ठीक ठाक, ये ठीक ठाक जो है ना, ये महानता का दुश्मन है। ये ठीक ठाक के कंफर्ट जोन में आना ये महानता का दुश्मन है। इसीलिए जिम कॉलिंस ने जो कहा, मैं इतना, मैं मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे जब फर्स्ट टाइम मैंने इस बात को सुना था। हमको लगता है ग्रेट एंड बैड, नहीं, ग्रेट का अपोजिट बैड, ग्रेट का अपोजिट है गुड, गुड इनफ, ठीक ठाक चल रहा है, चल तो रहा है ना, ये चल तो रहा है ना, आपको उस एटी परसेंट में रखता है, ये चल तो रहा है ना। इसलिए ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड किया, सीखा, इंप्लीमेंट नहीं किया, बोले चल तो रहा है ना, कल करूंगा। अगर बैड है ना स्थिति, तो आदमी प्रेरित होगा, भाई आज अभी कुछ करूं। और इसीलिए आपकी वेल्थ नहीं, कुछ पैसा जो है वो बना रहता है, वेल्थ नहीं बढ़ती। So good is the opposite of great, इस चीज को याद रखना, नॉट बैड, गुड। और यही पे यही जो है ना, ये साधारण जिंदगी का श्राप यही रहता है। गुड इनफ की जिंदगी का शाप है ये शाप, जो आपको महान बनने से रोकता है, जो जिम कॉलिंस ने हमको कहा था। और इसके कारण होता क्या है, मैं आपको बता रहा हूं। ये जो है, ये जो सोच है, ये जो डिपेंडेंस है, बोले यार रिजर्वेशन तो है ना, रिजर्वेशन मिल जाएगा, और 50% में मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के 30% 40% पे एंट्रेंस एग्जाम पे जो है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में, not the merit but your जाति, not the merit but anything else, वो रिजर्वेशन से आपको मेडिकल कॉलेज या आईआईटी या जो भी है वहां पे आपको एडमिशन मिल जाता है। याद रखिए, याद रखिए, ये रिजर्वेशन का परसेंटेज एडमिशन के बाद में काम नहीं आता। हेलो, वहां पर फिर पास मार्क्स सेम रहते, ठीक है, वहां पर ये पास मार्क्स सेम रहते। And this pulls the whole country back, ये पूरे देश को पीछे खींच रहा है। वाई?
क्यों देश को खींचे, पीछे खींच रहा है? क्योंकि यही पर वही फॉर्मूला यहां पर अप्लाई हो रहा है जो कि मैं हमेशा आपको अपने बिजनेस में, दो बिजनेस खोले हैं आपने, तो आप जो है बड़े बच्चे का खाना छीन के छोटे बच्चे को नहीं देते हो। और एग्जैक्टली यही होता है फिर जब कुछ लोग साधारण में ये हो जाते हैं और उसको और साधारण में सेटिस्फाइड है, ऊपर से और फ्री मिलने की जो है अगर उनको आदत लग गई, रिजर्वेशन की आदत लग गई, अनुकंपा की आदत लग गई, फ्रीबीज की आदत लग गई, सब्सिडी की आदत लग गई, फ्री में जो है कुछ भी पाने की आदत लग गई, तो और भी ज्यादा <clears throat> ये जो है ये और भी ज्यादा एवरेज हो जाते हैं और पूरा का पूरा देश जो है वो पीछे चला जाता है। अनफॉर्चुनेटली मैं पॉलिटिक्स में घुसना नहीं चाहता, बट अगेन वोट पॉलिटिक्स, ये जो party politics is encashing on the same thing कि एवरेज बना करके लोगों रखो, लोगों को एवरेज बना करके रखो, फ्री साइकिल दो, फ्री चावल दो, फ्री ये दो, फ्री वो दो, फ्री वो दो, ताकि ये लोग उसके बाहर कुछ सोच ही ना सके। किसी को गरीब बना करके रखना है ना, उसको थोड़ा थोड़ा पैसा देते रहो, देते रहो, देते रहो, थोड़ा थोड़ा पैसा देते रहो, देते रहो, देते रहो, क्योंकि तुम पैसा दे रहे हो, वेल्थ नहीं दे रहे हो। हेलो, क्योंकि तुम पैसा दे रहे हो, वेल्थ नहीं दे रहे हो। वेल्थ है ना काबिलियत, वेल्थ है ना नॉलेज, वेल्थ है ना विल पावर, वेल्थ है ना डिसिप्लिन, और ये सब कुछ, ये सब नहीं दे रहे हो आप, उसको एक साइकिल दे रहे हो। और इस चक्कर में जो अच्छा कर रहे हैं उन पर टैक्स का बोझ ज्यादा पड़ता है। And this pulls the whole country back, whole country back. पूरे देश को पीछे खींच लेता है। बोले क्यों? अरे वो लोग धीरे दौड़ रहे हैं ना, वो धीरे दौड़ रहे हैं, उनको साथ में रखना है, इसलिए जो लोग आगे दौड़ रहे हैं ना, तुम लोग भी पीछे आ जाओ। Don't let this happen in your life. Don't tolerate people who are trying to pull you back just because वो आपके साथ रह सके। और इसीलिए मैं आपको बोलता हूं कि एग्जीक्यूट कीजिए, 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 उस कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए। They, these people pull back the whole country. यानी जो जहाजों का जो समूह जाता है ना पानी के ऊपर में, जो, जो, जो सबसे स्लो जहाज है उसकी स्पीड से, जो सबसे स्लो जहाज है उसकी स्पीड से बाकी के जहाजों को चलना पड़ता है, ताकि वो फॉर्मेशन, वो जो डिजाइन है वो जहाजों का, वो जो बना हो सके। और ये आज हो रहा है इस देश में। और मैं नहीं चाहता कि Life Champions Ecosystem का कोई भी एंटरप्रेन्योर इस, इस साधारणता के जाल में जो है वो बुरी तरह से फंस जाए। मैं नहीं चाहता हूं। So this is why execute and excel, so that we can move ahead.
हेलो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा होगा और इससे आपकी लाइफ और बिजनेस में एक पॉजिटिव चेंज आएगा। ये पॉजिटिव चेंज तभी आएगा जब आप इस वीडियो को सिर्फ देखेंगे और सुनेंगे नहीं, बल्कि इसमें कही हुई बातों को अमल में भी लाएंगे, क्योंकि एक्शन लेने से ही आपको लाइफ में रिजल्ट्स मिलेंगे। किसी भी अन्य जानकारी के लिए, हमारे दूसरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के लिए, हम और आप लॉन्ग टर्म कैसे जुड़ सकते हैं, इन सब की जानकारी के लिए यहाँ पर दिया हुआ जो हमारा वेबसाइट पोर्टल है Ajay Shesh डॉट इन, उस पर जाएं और सभी जानकारी आपको मिलेगी। आपके उज्जवल भविष्य की, बिजनेस की लाइफ की मैं कामना करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।